Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hip bone के जनरल फीचर्स की। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी Hip bone की side determination की, जहां हमने जाना था कौन सी बोन राइट साइड होती है, कौन सी बोन लेफ्ट साइड प्रेजेंट होती है बॉडी में। अब जनरल फीचर स्टार्ट करते हैं Hip bone के। तो सबसे पहली बात मैंने तुम्हें प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, Hip bone जो बनी होती है वो तीन बोन के फ्यूजन से मिलकर बनी होती है। कौन कौन सी बोन है वो? ILIUM, प्यूबिस एंड इशियम। अब ILIUM, प्यूबिस और इशियम जो आपस में सेपरेट होती हैं वो होती हैं ट्राई रेडिएट कार्टिलेज से सेपरेट। अगर हम बात करते हैं इस बोन को, तुम ध्यान से देखो, ये हमारे पास एक होलो कॉन्केविटी है और इस होलो कॉन्केविटी को हम बोलते हैं एसिटाबुलम। और ये जो एसिटाबुलम के अंदर मैंने यहाँ पर इसके पार्ट्स बना रखे हैं, ये अपर पार्ट जो है ये ILIUM का पार्ट है और ये जो पार्ट है ये इशियम का पार्ट है और ये एंटीरियर पार्ट क्योंकि थिन है ये प्यूबिस का पार्ट है। तो इन तीनों के फ्यूजन से मिलकर बना होता है एसिटाबुलम। और जो मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर से तुम्हें लाइन दिखाई है यही है हमारी ट्राई रेडिएट कार्टिलेज और इसी से ही ये तीनों बोन हमारी सेपरेट होती हैं। अब इनके बीच में फ्यूजन कब स्टार्ट होता है? इशियम, प्यूबिस एंड ILIUM. जब 15 टू 17 इयर्स का कोई पर्सन हो जाता है तब इन तीनों बोन्स का फ्यूजन स्टार्ट हो जाता है यहाँ पर। इतनी बात तुम्हें I hope clear हो गई होगी। अब देखो, जो ये हमारी बोन है ये एक इर्रेगुलर बोन है, इर्रेगुलर बोन है। मैंने यहाँ पर नोट्स बना रखे हैं और मैं इनका एक फोटो तुम्हें telegram channel पर दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से telegram channel पर भी विजिट कर सकते हैं इस पूरे पेज को देखने के लिए। अब आगे चलते हैं इसके अंदर हम, ये एक इर्रेगुलर बोन है, जैसे कि तुम्हें दिख रहा है ये एक इर्रेगुलर टाइप ऑफ बोन में आती है। अब ये जो बोन है हमारी, ये तीन टाइप के आर्टिकुलेशन शो करती है, थ्री टाइप्स के आर्टिकुलेशन शो करती है ये, जिसमें पहला आर्टिकुलेशन आता है हमारा इसमें हिप जॉइंट। अब हिप जॉइंट किसके बीच में मिलकर बनता है? जैसे ये हमारा एसिटाबुलम है, तो acetabulum and head of femur, जब ये दोनों आर्टिकुलेट करते हैं आपस में तब बनता है हमारा हिप जॉइंट। यहाँ पर अभी हम हिप जॉइंट को टारगेट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं अभी Hip bone ओनली। अब नेक्स्ट आता है इसके अंदर प्यूबिक सिम्फाइसिस। जिसके अंदर नेक्स्ट जॉइंट बनता है वो बनता है प्यूबिक सिम्फाइसिस से। अब वो कैसे बनता है जरा ध्यान से देखो। ये मेरे पास लेफ्ट साइड की बोन है, ठीक है, और आगे क्या है इसके अंदर, ये प्यूबिस। ये मेरे पास राइट साइड की बोन है और इसके आगे क्या है, ये हमारा this one is pubis. तो ये एंटीरियरली आपस में इस तरीके से आकर फ्यूज होते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जॉइंट बनाते हैं जो एक इमूवेबल जॉइंट होता है और उसी को हम बोलते हैं प्यूबिक सिम्फाइसिस। I hope तुम्हें क्लियर हो गया होगा।
ठीक है। अब नेक्स्ट जो थर्ड जॉइंट आता है इसके अंदर, उसको हम बोलते हैं सैक्रोइलियक जॉइंट। अब सैक्रोइलियक जॉइंट, क्योंकि मेरे पास सैक्रम बोन अवेलेबल नहीं है तो मैं यहाँ कहीं एनिमेशन डाल दूंगा, तुम देख सकते हो किसके किसके बीच में मिलके बन रहा है। जो ये सरफेस है हमारा, इसे हम बोलते हैं सैक्रोपेल्विक सरफेस। इसमें एक पार्ट होता है ऑरिकुलर सरफेस, और यही ऑरिकुलर सरफेस सैक्रम बोन से आर्टिकुलेट करके जॉइंट बनाता है सैक्रोइलियक जॉइंट। I hope तुम्हें क्लियर हो गया होगा। तो ये कुछ इसकी बेसिक सी बातें हो गई। अब हम वन बाय वन तीनों बोन्स को पढ़ लेंगे Hip bone में। सबसे पहले आती है ILIUM. अब ILIUM क्या है? Widest and largest part of hip bone. अगर हम बात करते हैं पूरी Hip bone की, तो सबसे बड़ा पार्ट हमें Hip bone के अंदर एक ही दिख रहा है, वो है हमारा ILIUM. यहां से लेकर इस तरीके से ये पूरा पार्ट कौन सा है? ILIUM है। Form superior part of acetabulum. अगर हम बात करते हैं एसिटाबुलम की, तो इसका सुपीरियर पार्ट कौन बनाता है? ILIUM बनाती है। अब ILIUM की अगर हम पार्ट्स की बात करते हैं तो ILIUM को डिवाइड कर रखा है हमने दो एंड में, तीन बॉर्डर एंड तीन सरफेस में। हम वन बाय वन इसको कवर करेंगे। अगर हम बात करते हैं ILIUM के दो एंड्स की, तो इसके पास दो एंड होते हैं। एक होता है इसका अपर एंड और दूसरा होता है इसका एक लोअर एंड। एक अपर एंड और एक लोअर एंड। अगर हम बात करते हैं अपर एंड की, तो हम अपर एंड को बोलते हैं इलियक क्रस्ट। ये पूरा तुम देख रहे हो ना यहां से यहां तक, ये सब क्या है? ये पूरा एक इलियक क्रस्ट है। इलियक क्रस्ट को हम अलग से पढ़ेंगे बाद में, पहले हम आ जाते हैं लोअर एंड पर। अब इसका जो लोअर एंड है, ये ILIUM का लोअर एंड है। तो ILIUM क्या करती है? ILIUM फ्यूज करती है ईशियम से। ये थिकेस्ट पार्ट है ईशियम का। और ILIUM ही फ्यूज किससे करती है? देखो एंटीरियरली भी देख सकते हो तुम, कहाँ प्यूबिस से ये फ्यूज हो रही है। ILIUM प्यूबिस से फ्यूज हो रही है, और ILIUM बोन ही किससे फ्यूज हो रही है? यहाँ पर ईशियम से फ्यूज हो रही है। और यहाँ पर भी फ्यूज हो रही है, और क्या बना रही है? 2/5 पार्ट ऑफ एसिटाबुलम। ठीक है, तो इसने क्या बनाया? 2/5 पार्ट बनाया किसका? एसिटाबुलम का, फ्यूज होने के बाद। तो हमने यहाँ पर इसके दो एंड की बात करी, एक लोअर एंड एक अपर एंड। लोअर एंड ने क्या बनाया? 2/5 पार्ट ऑफ एसिटाबुलम। और अपर एंड को हम क्या बोलते हैं? अपर एंड को हम बोलते हैं इलियक क्रस्ट। अब इलियक क्रस्ट को समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं बोन के side determination की बात करूं तो ये बोन मेरी इस तरीके से आएगी। क्यों? क्योंकि इसका एंटीरियर जो साइड प्रेजेंट होती है वो होती है प्यूबिस, और पोस्टीरियर साइड क्या प्रेजेंट होता है? ईशियम प्रेजेंट होता है। अब हम बात करते हैं अगर इसके एंटीरियर एंड की, किसके? इलियक क्रस्ट के, तो इसके एंटीरियरली यहाँ प्रेजेंट होता है एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। तुम देख सकते हो यहाँ पर एक स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर तुम्हें दिखेगा जिसको हम बोलते हैं एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। यहाँ देखो मैंने ये बात लिखी है, एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। और इसी तरीके से इलियक क्रस्ट का जो पोस्टीरियर एंड है वो उसको हम बोलते हैं posterior superior iliac spine. This is posterior superior iliac spine. ठीक है, हम बाद में आएंगे यहाँ पर।
अब हम पढ़ते हैं आगे इसके सेगमेंट। तो इसके पास दो सेगमेंट होते हैं, एक होता है लॉन्ग वेंट्रल सेगमेंट, तुम्हें दिख रहा होगा यहाँ से लेके यहाँ पोर्शन जहां तक मैं अपनी फिंगर को घुमा रहा हूं इतना पोर्शन, इसको हम बोलते हैं लॉन्ग वेंट्रल सेगमेंट। और एक आता है इसके अंदर short dorsal segment, this is short dorsal segment. अब लॉन्ग वेंट्रल सेगमेंट है जैसे हमारा, हमें दिख रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। अब इसके भी तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से तीन पार्ट होते हैं इसके? एक होता है आउटर लिप, एक intermediate area and third one is inner lip. तो इसके भी यहाँ पर तीन पार्ट आ जाते हैं देखने के लिए। देखो ये बोन इस तरीके से प्रेजेंट होगी, तो जो ये लिप होगा ये कौन सा लिप होगा, ये होगा इसका इनर लिप, ठीक है, ये होगा इसका आउटर लिप, और इसके बीच का एरिया जो होगा उसे हम क्या बोल देंगे, इंटरमीडिएट एरिया। बात क्लियर है। हम जाते हैं शॉर्ट डोर्सल सेगमेंट पर। तो this is short dorsal segment of hip bone. अब ये शॉर्ट डोर्सल सेगमेंट को हमने डिवाइड कर रखा है दो स्लोप में, एक lateral slope and second one is medial slope. अब ये बोन इस तरीके से प्रेजेंट है। अब तुम भी पता लगा सकते हो उसका कौन सा लेटरल स्लोप होगा। देखो यहाँ पर एक जा रही है क्रिस्ट, दिख रही है तुम्हें ये। अब इस क्रिस्ट के इधर वाला पोर्शन जो होगा वो होगा इसका लेटरल स्लोप, और इसके इधर वाला जो पोर्शन होगा वो कौन सा स्लोप होगा इसका, स्लोप। बहुत सिंपल है, इतनी बात समझ आई। और जो पोस्टीरियर एंड है इसका, वहां पर क्या होगा, पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, ये रही हमारी पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। अब जो इसकी अटैचमेंट्स हैं वो तुम्हें मैं बाद में पढ़ाऊंगा, इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी अटैचमेंट्स की बात करेंगे, वो भी हैंड टू हैंड he cover हो जाएंगे। जहां मैंने AT लिखा है यहाँ पर एरो के पास, इसका मतलब है अटैचमेंट, मतलब मीडियल स्लोप पे कौन सी मसल अटैच हो रही है या फिर कौन सी मसल का ओरिजिन हो रहा है। जो मैंने ग्रीन पेन से लिखा है मतलब कौन सा लिगामेंट अटैच है एक इस पर्टिकुलर रीजन पर। तो जहां भी AT लिखा होगा तुम समझ जाना वहां पर मैंने अटैचमेंट की बात की है। तो इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम जनरल फीचर्स की बात करेंगे। अब हम बात करेंगे इसके बॉर्डर्स की। तो इसके अंदर ILIUM की बात करें अगर हम, तो तीन बॉर्डर्स होते हैं इसके पास। पहला होता है इसके पास एंटीरियर बॉर्डर। देखो ये है हमारे पास प्यूबिस, तो मतलब ये एंटीरियर पार्ट है Hip bone का, और ये रहा ILIUM का anterior border. This is anterior border of ilium. कहां से कहां तक होता है ये? एंटीरियर बॉर्डर एक्सटेंड करता है इसका एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से एसिटाबुलम तक। मैंने लिखा है यहाँ पर एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से रन डाउनवर्ड्स कहां तक जा रहा है ये, एसिटाबुलम तक जा रहा है। तो देखो ये रहा हमारा एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, यह रही हमारी एक नोच, फिर आता है हमारा इसके नीचे Post anterior inferior iliac spine, और उसके नीचे क्या आ रहा है हमारा यहाँ पर पूरा एक एसिटाबुलम आ रहा है। तो एंटीरियर बॉर्डर में तुम्हें कितने पार्ट्स मिले, ध्यान से सुनना फिर से। एक मिला हमें एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, फिर एक नोच मिलती है हमें, फिर मिलता है हमें एक एंटीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन, और उसके जस्ट नीचे मिलता है हमें यहाँ पर एसिटाबुलम। तो ये हो गया इसके बॉर्डर्स के बारे में, एंटीरियर बॉर्डर के बारे में। अब हम बात करते हैं इसके पोस्टीरियर बॉर्डर के बारे में। तो इसका पोस्टीरियर बॉर्डर एक्सटेंड करता है पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से कहां तक, पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ इशियम तक। तो ये रही मेरी पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। तो यहां से रन करेगा इसका पोस्टीरियर बॉर्डर और कहां तक जाएगा, पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ इशियम तक। ये रहा इसका पोस्टीरियर बॉर्डर इशियम का। तो इसमें क्या क्या पोर्शन आएगा जरा एक बार ध्यान से देखो। इसमें आएगा एक पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, एक आएगी इसके अंदर पोस्टीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन, एक आएगी इसके अंदर great sciatic notch, and then फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा एक lesser sciatic notch, and then फिर पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ इशियम। तो ये हो गया हमारा पोस्टीरियर बॉर्डर के बारे में। अब तीसरा बॉर्डर आता है इसके अंदर मीडियल बॉर्डर। तुम यहाँ पर एक लाइन देख सकते हो, ये लाइन बोन में साफ दिखती है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करी है ब्लैक कलर से। और ये कहाँ से स्टार्ट होती है अभी मैं तुम्हें सरफेस समझाऊंगा तो तुम्हें समझ में आएगा। इसको हम बोलते हैं पेल्विक सरफेस, ठीक है। ये पेल्विक सरफेस है और ये है हमारी ILIUM बोन, ये ILIUM बोन है और ये है हमारी प्यूबिस बोन। ये ILIUM बोन इस प्यूबिस से यहाँ पर फ्यूज हो रही है और यहाँ पर एक तुम्हें एमिनेंस दिख रहा होगा, एक उभार दिख रहा होगा तुम्हें हल्का सा, जिसको हम बोलते हैं इलियोप्यूबिक एमिनेंस, ठीक है। तो जो हमारा मीडियल बॉर्डर है कहां से कहां तक एक्सटेंड करता है, ये एक्सटेंड करता है पेल्विक सरफेस से। This surface is pelvic surface, pelvic surface से एक्सटेंड करता है ये हमारा इलियोप्यूबिक एमिनेंस तक। तो ये हो गया हमारा मीडियल बॉर्डर। तो हमने यहाँ पर इसके दोनों एंड्स कवर कर लिए हैं और तीन बॉर्डर कवर कर लिए हैं। अब हम बात करते हैं इसकी सरफेसेस की। तो इसके तीन सरफेस होते हैं। पहला होता है इसके अंदर gluteal surface, second one is iliac surface जिसको हम इलियक फोसा भी कहते हैं, and third one is sacropelvic surface. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इसके अंदर ग्लूटियल सरफेस की। ग्लूटियल सरफेस समझने की कोशिश करो। This one is gluteal surface of ilium and this is iliac surface of ilium and this one is sacropelvic surface of ilium, ठीक है। अब हम पहले बात करेंगे ग्लूटियल सरफेस की। तो ग्लूटियल सरफेस डिवाइड हो रखी है चार एरिया में by three lines, three gluteal lines. देखो मैंने यहां पर एक लाइन ड्रॉ की है इस तरीके से और मैंने यहां पर लिखा है divide into 4 area by 3 gluteal line.
और जो मैंने यहाँ पर तीन लाइन ड्रॉ की हैं, ये मैंने तीन ग्लूटियल लाइन ड्रॉ की हैं। पहली ग्लूटियल लाइन आती है इसके अंदर posterior gluteal line, second one is anterior gluteal line and third one is inferior gluteal line. मैं तुम्हें इसको बोन्स पर दिखाता हूं। ये देखो, ये है हमारा gluteal surface of hip bone. जब आप अपने कॉलेज जाओगे या फिर तुम्हारे पास अगर ये बोन अवेलेबल हो तो एक बार जरूर देखना बोन। अगर तुम एक बार बोन नहीं देखोगे तुम्हें चीजें समझ में नहीं आएंगी। तुम यहाँ पर वीडियो से इस चीज को समझो, लेकिन एक बार बोन को हाथ में लेकर जरूर देखना। तो यहाँ पर तुम्हें एक लाइन दिखेगी जाती हुई, मैंने डार्क कर दी उसको स्केच पेन से, तो ये से बोलते हैं हम पोस्टीरियर ग्लूटियल लाइन, ठीक है। सेकेंड आती है इसके अंदर एक anterior gluteal line and third one is inferior gluteal line. तो ये होती है इसकी तीन लाइन, क्योंकि ये बोन इस तरीके से है, ये बोन इस तरीके से है, तो ये हो जाएगा इंफीरियर, ये पोर्शन हो जाएगा इसका पोस्टीरियर और ये हो जाएगा इसका एंटीरियर पोर्शन। अगर मैं बोन को इस तरीके से पकड़ता हूं तो तुम देख नहीं पाओगे। तो ये जो यहाँ पर इंफीरियर ग्लूटियल लाइन है ये इस तरीके से इंफीरियरली आ रही है, पोस्टीरियरली पोस्टीरियर जा रही है और एंटीरियरली एंटीरियरली आ रही है। तो यहाँ पर तीन लाइन हो गई और इसने डिवाइड कर दिए चार एरिया ग्लूटियल सरफेस के। एक एरिया ये रहा, second one is, third one is and fourth one is. तो चार एरिया डिवाइड कर दिए तीन ग्लूटियल लाइन ने। तो वही मैंने यहाँ पर एरिया लिखे हैं। यह है फर्स्ट एरिया जो पोस्टीरियर ग्लूटियल लाइन के इस तरफ है, ये first area, this one is second area, this one is third area and this one is fourth area, ठीक है। अब इसके अटैचमेंट्स क्या क्या है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। अभी तुम्हें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा चार्ट यहाँ से, लेकिन जब मैं तुम्हें इसके अटैचमेंट समझाऊंगा तो ये भी तुम्हें इजीली क्लियर हो जाएगा। हम आगे चलते हैं इसके अंदर इलियक सरफेस की तरफ, जिसको हम इलियक फोसा भी बोलते हैं। तो this is iliac surface of ilium और इसको हम इलियक फोसा भी बोलते हैं। और ये कॉन्केव होता है, तुम्हें दिख रहा होगा ये यहाँ से कैसा है, ये कॉन्केव है, ठीक है। इसके अटैचमेंट की बात भी हम अभी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब थर्ड थिंग आती है इसके अंदर, थर्ड सरफेस जो है उसको हम बोलते हैं सैक्रोपेल्विक सरफेस। इतनी ये है हमारी पूरी सैक्रोपेल्विक सरफेस। सैक्रोपेल्विक सरफेस को भी हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। पहला आता है इसके अंदर इलियक ट्यूबरोसिटी। सबसे ऊपर वाला जो तुम पोर्शन देख रहे हो, ये रफ एरिया जो है, इसको हम बोलते हैं इलियक ट्यूबरोसिटी, ठीक है। और इसके नीचे मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है अपर लार्ज रफ एरिया। ये क्या है, हमारी अपर लार्ज रफ एरिया है, ठीक है। इसके अटैचमेंट्स की बात भी हम बाद में करेंगे। अब इसी के ही जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है हमारे पास ऑरिकुलर सरफेस। यहाँ पर लिखा है मैंने ऑरिकुलर सरफेस। अगर मैं इलियक ट्यूबरोसिटी को दुबका देता हूं, अब इसके बाद जो तुम्हें रफ एरिया दिख रहा है सारा, ओनली रफ एरिया, इसके नीचे ये स्मूथ एरिया है, इसको भी हमें नहीं देखना। इन दोनों के बीच का जो हमें एरिया दिख रहा है यहाँ पर, इसको बोलते हैं हम ऑरिकुलर एरिया, ठीक है। और ये जो ऑरिकुलर एरिया है यही प्रोवाइड करवाता है articulation with the sacrum bone to form sacroiliac joint. मैंने यहाँ पर ये बात लिखी भी है, articulate with sacrum to form sacroiliac joint, ठीक है। मैं एनिमेशन डाल दूंगा यहाँ पर, तुम देख सकते हो उसमें से।
अब थर्ड थिंग आती है इसके अंदर, जो थर्ड सरफेस है इसकी, वो है पेल्विक सरफेस। ये क्या है? Anterior inferiorly to auricular surface. अगर हम बात करते हैं ये हमारी ओरिकुलर सरफेस है, तो ओरिकुलर सरफेस के एंटीरियरली इंफीरियरली, मतलब इसके आगे और नीचे की तरफ जो प्रेजेंट होगी वो होगी पेल्विक सरफेस। अगर मैं बोन इस तरीके से पकड़ लूं तो इसके एंटीरियरली और नीचे की तरफ ये वाला एरिया आएगा, this one and this one is pelvic surface. इसको हम बोलते हैं पेल्विक सरफेस। और इसके अटैचमेंट भी हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो I hope आपको ILIUM बोन के जनरल फीचर्स समझ में आए होंगे। आपको क्या करना है, इस नोट्स को देखना है, बार बार इसको पढ़ना है। अगर एक बार में समझ नहीं आती तो तुम्हें दोबारा से वीडियो देखनी है और एक बार रियल बोन अपने हाथ में लेकर सारी चीजें तुम्हें चेक करनी है, जिससे सारी चीजें तुम्हारे माइंड में एकदम से सेट हो जाए। ठीक है, बुक के अंदर बहुत ज्यादा होश पोश की हुई है, मैंने इसको बिल्कुल एक सिंपल वे में लिख दिया है यहाँ पर, और तुम इसी चार्ट से पढ़ो और तुम्हें इजिली समझ में आ जाएगा। तो इस वीडियो को हम यहीं पर एंड कर देते हैं। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अटैचमेंट ऑफ ILIUM की। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपनी जो भी प्रॉब्लम है मुझसे जरूर पूछना। और चैनल पर अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.